हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है IT fighter YouTube channel में। पिछला वीडियो जो हमने AITT रिजल्ट से रिलेटेड एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें हमने आपको बताया था रिजल्ट कब आएगा, और इसके पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें हमने AITT से रिलेटेड बहुत सारे आपके जो डाउट थे उसके बारे में हमने कुछ बताया था, लेकिन वहाँ पे हमने आपको कुछ क्लियर और कन्फर्म बात नहीं बताई थी। अब वो बातें लगभग कंफर्म हो गई हैं, इसलिए ये वीडियो बनाया जा रहा है। और यहाँ पर ये भी बता दें, पिछले वीडियो में आप लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन पूछे थे, तो उन सभी क्वेश्चन के आंसर इस वीडियो में मिलेंगे। जैसे आप लोगों ने पूछा था कि, कि जिन छात्रों ने एग्ज़ाम नहीं दे पाए हैं उनका क्या होगा, ठीक है। मान लो आप एग्ज़ाम नहीं दे पाए तो आप क्या, आपको दोबारा पेपर देना होगा या नहीं, या फिर आप प्रैक्टिकल से पास हो जाएंगे। और जिन छात्रों ने एग्ज़ाम दिया है और उन्हें फेल होने का डर है, तो अगर वो फेल हो जाते हैं तो उनका क्या होगा, क्या उनको दोबारा एग्ज़ाम देना होगा या नहीं होगा। तो इस प्रकार से बहुत सारे क्वेश्चन आपके अलग अलग थे, जैसे कि जिन्होंने अभी ट्रेनिंग कंप्लीट किया है उनका क्या होगा, क्या उनको एग्ज़ाम देना होगा नहीं, या फिर जिन्होंने ट्रेनिंग कंप्लीट की है 2021 में तो उनका एग्ज़ाम होगा कि नहीं। ये बहुत सारे ऐसे बहुत सारे डाउट थे आप लोगों के, तो वो सारे क्वेश्चन यहाँ पर इस वीडियो में ले आए हैं, ठीक है। तो सभी यहाँ पर हमने क्वेश्चन टाइप कर लिए जिससे कोई कोई क्वेश्चन मिस ना हो और आपके सभी क्वेश्चन का आंसर मिल जाए जो भी आपके मन में है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस इस यहाँ से इस वीडियो को। और अपने अभी तक आपने IT fighter channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन करें, क्योंकि I T A I T T से रिलेटेड कोई भी छोटी बड़ी अपडेट होगी तो हम ज़रूर वीडियो बनाएंगे, जिससे कि आपको उस वीडियो से आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक बन देखिएगा और अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए, फर्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का था कि जिन छात्रों ने AITT 111 का एग्ज़ाम नहीं दिया है तो उनका क्या होगा। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था आप लोगों ने जो कमेंट किया था। तो देखिए, अगर आपने एग्ज़ाम नहीं दिया है किसी कारण से, अगर आप एग्ज़ाम नहीं दे पाए, मतलब क्या है कि आपने फॉर्म तो भरा होगा, ठीक है, तो क्योंकि आपने फॉर्म भरा होगा तभी आपका एडमिट कार्ड आया होगा। और आप किसी कारणवश एग्ज़ाम, जैसे आप ट्रैफिक की वजह से आप एग्ज़ाम नहीं दे पाए, लेट पहुँचे, ठीक है, या आप बीमार हो गए तो आप एग्ज़ाम नहीं दे पाए, तो आपको एग्ज़ाम दोबारा देना नहीं पड़ेगा जिन छात्रों ने अप्लाई किया था, ठीक है। तो ये किन छात्रों के लिए, जो छात्र एग्ज़ाम फॉर्म भरे थे उन छात्रों के लिए, ठीक है। तो एग्ज़ाम फॉर्म अगर आपने भरा है और एग्ज़ाम आप नहीं दे पाए तो आपको निराश नहीं होना है, आपको दोबारा एग्ज़ाम देना नहीं पड़ेगा। बहुत ही अच्छी खबर है, आपको बस प्रैक्टिकल के आधार पे नंबर मिल जाएंगे, प्रैक्टिकल के आधार पे आपका रिजल्ट घोषित हो जाएगा। तो प्रैक्टिकल आपका हो ही चुका होगा, है ना, हो चुका होगा, आपके नंबर भी मिल चुके होंगे, तो प्रैक्टिकल के आधार पे आपका रिजल्ट तैयार किया जाएगा। तो जो स्टूडेंट ने एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे उनका रिजल्ट भी अभी साथ ही में आ जाएगा। कब? फरवरी या मार्च में आप लोगों का रिजल्ट जो 111 का एग्ज़ाम जिन छात्रों ने दिया था उन्हीं के साथ में आप लोगों का भी रिजल्ट आने की पूरी उम्मीद है।
सेकेंड क्वेश्चन है, जिन छात्रों ने AITT का AITT 111 का एग्ज़ाम दिया है लेकिन फेल हो जाएंगे तो उनका क्या होगा। तो जिन छात्रों ने एग्ज़ाम दिया है तो उनके लिए क्या होगा, तो अगर आप लोग फेल हो जाते हो किसी कारणवश, ठीक है, या आप समय से पढ़ाई नहीं कर पाए, जो भी कारण रहा हो, तो अगर आप फेल हो जाते हैं तो भी आपको दोबारा एग्ज़ाम देना नहीं पड़ेगा। जो न्यू रूल आया था कि जो भी आईटीआई स्टूडेंट्स, ये जो रूल जो भी हम यहाँ पर बताएंगे वो सभी रूल आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए, नॉन आईटीआई के लिए आप लोगों के पहले जैसे एग्ज़ाम होते थे उसी तरह हर साल आपके आप लोगों के एग्ज़ाम होते रहेंगे। ये केवल आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो जो एग्ज़ाम AITT ग्यारह में दिए हैं लेकिन वो फेल होने का डर है, अगर वो फेल हो जाते हैं तो उनको एग्ज़ाम देना नहीं पड़ेगा अब से। अब वो जो पास होंगे वो प्रैक्टिकल के आधार पास होंगे। तो अगर अगर आपने प्रैक्टिकल एग्ज़ाम दिया था और दिया ही होगा तभी आपको एडमिट कार्ड आया था, तो आपको उसी के आधार पे आपको नंबर मिल जाएंगे। कोई नया यहाँ पे प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला नहीं है, ठीक है। जिन छात्रों को AITT exam का फॉर्म भरने का मौका मिला था, ठीक है, ध्यान सुनिएगा, जिन छात्रों को AITT exam का फॉर्म भरने का मौका मिला था और वे किसी कारण से एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भर पाए तो उनका क्या होगा। तो ऐसे बहुत सारे छात्र हैं कि जो AITT exam form भरने के लिए एलिजिबल थे, वो भर सकते थे, ठीक है, लेकिन वो किसी कारणवश टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से वो फॉर्म नहीं भर पाए, सबमिट सबमिट नहीं कर पाए। तो ऐसे सभी छात्रों का एग्ज़ाम होगा, ठीक है। ऐसे सभी छात्रों का एग्ज़ाम 2022 में जब AITT 111 का रिजल्ट आ जाएगा उसके एक दो महीने, दो दो से तीन महीने बाद आप लोगों का एग्ज़ाम होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों ने जो कमेंट करके पूछा था कि जिन छात्रों को AITT का एग्ज़ाम फॉर्म भरने का मौका नहीं मिला है तो उनका क्या होगा। तो जैसे मान लीजिए आप फॉर्म भरने की, आपको फॉर्म भरने का मौका नहीं मिला, इसका मतलब ये है कि आप AITT 112 बैच में आते होंगे। एक नोटिस आया था जिसमें एक डेट या मंथ लिखा था, जैसे शायद अप्रैल मंथ था कि मान लीजिए हम उदाहरण आपको बता रहे हैं, फिक्स सही डेट नहीं हो सकती है। 14 अप्रैल 2021 के पहले जिन स्टूडेंट्स ने जिन स्टूडेंट ने ट्रेनिंग कंप्लीट किया, अप्रेंटिसशिप कंप्लीट किया है, उन स्टूडेंट्स फॉर्म भर सकते हैं, एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। तो उन स्टूडेंट ने एग्ज़ाम फॉर्म मान लीजिए भर दिया, ठीक है, अब वो फेल हों या एग्ज़ाम नहीं दिए हों, उनको एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा, बस उन्होंने क्या एग्ज़ाम फॉर्म भरा हो, ठीक है। अब दो उस डेट के बाद 14 अप्रैल 2021 के बाद कोई डेट मान लो आ, कोई आ, मतलब प्रोसेस नहीं दिया गया, मतलब उसके बाद तो ऐसा कुछ नियम आया नहीं है, है ना, कि एक सौ बारह बैच का एग्ज़ाम के लिए लिंक दी जा रही है, ऐसा तो कुछ दिया नहीं गया। तो सिंपल से ही समझ लीजिए कि जो लोग 112 बैच में आते हैं, जिन्होंने 2021 में अप्रेंटिसशिप कंप्लीट किया है, या 2021 के अंतिम वर्ष में, या 2022 अभी जनवरी मंथ में अगर आपने अप्रेंटिसशिप कंप्लीट किया कहीं से भी, तो आप लोगों का भी एग्ज़ाम नहीं होगा, आप लोग प्रैक्टिकल के आधार पे पास होंगे। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। तो जिन छात्रों के AITT एग्ज़ाम फॉर्म भरने का मौका नहीं मिला है, अर्थात वो अभी के स्टूडेंट्स हैं जो जो 2021 लास्ट मंथ में या फिर अप्रैल के बाद में जिन स्टूडेंट ने ट्रेनिंग कंप्लीट करी हुई, वो ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको फॉर्म भरने का मौका नहीं मिला था, तो उन सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे प्रैक्टिकल के आधार पे मार्क्स मिलेंगे। प्रैक्टिकल आपकी कंपनी कराएगी, कंपनी में प्रैक्टिकल आपको पता है जॉब बनवाया जाता है, तो उसके आधार पे आप लोगों को मार्क्स मार्क्स मिलेंगे, उसी के आधार पे रिजल्ट तैयार होगा। एग्जाम आप लोगों को देने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जिन छात्रों ने अभी अभी ट्रेनिंग पूरी की है तो उनका क्या होगा? तो जो छात्र अभी बीस जनवरी मतलब जनवरी वीक में, जनवरी सप्ताह में अगर आपने ट्रेनिंग कंप्लीट किया है तो आप लोगों को आप लोगों का भी एग्ज़ाम नहीं होगा, जैसा कि अभी हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में क्लियर किया। ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है कि आपने जनवरी में ही कंप्लीट किया हुई तो ही आपका एग्ज़ाम नहीं होगा। अगर आपने जनवरी 2022 जनवरी के पहले भी आपने ट्रेनिंग कंप्लीट किया है और फॉर्म भरने का मौका आपको नहीं दिया गया था तो भी आपका एग्ज़ाम नहीं होगा, आपको प्रैक्टिकल के आधार पर पास किया जाएगा। जिन छात्रों ने AITT 111 का एग्ज़ाम दिया है तो उनका रिजल्ट कब आएगा? तो जिन छात्रों ने 111 का एग्ज़ाम दिया है उन उनका रिजल्ट जो है फरवरी मंथ में आने की संभावना है, और मार्च नहीं आता है तो मार्च तक तो आ ही जाएगा। ठीक है, तो ये आपके क्वेश्चन थे। हमने इस वीडियो में जितने भी आप लोगों ने कमेंट किए थे उन सभी क्वेश्चन का आंसर हमने इस वीडियो में दे दिया है। अगर आपने वीडियो को पूरा देख लिया है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो दिल से लाइक ज़रूर करें। और ये वीडियो देखने के बाद अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है, कोई आपको डाउट है, समझ नहीं आ रहा है, तो आप डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर दिया है उस पर आप मैसेज कर सकते हैं या फिर इस इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। आपको अगर आपका क्वेश्चन जेन्युइन लगेगा, अगर आपको लगता है कि हमें अगर लगता है कि आपका क्वेश्चन सही है तो रिप्लाई ज़रूर करेंगे। इसके अलावा अगर आपने वीडियो अच्छा लगा तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। Bye bye, take care.